ये आलू गोभी की पकौड़ी झटपट बनने वाली, उसके लिए मैंने आधी कटोरी उड़द दाल पानी में धो के भिगो दी थी आधे घंटे के लिए। इसका पानी बाहर कर दिया है, अब इसे पीस लेंगे मिक्सी में, चाहे तो सिलबट्टे पे पीस लीजिए। एक गोभी का फूल लिया है, पाँच से छः हरी मिर्च है। गोभी के फूल को बारीक बारीक काट लेंगे। उड़द दाल को पीस लिया है मिक्सी में, बिना पानी के पीसना है हमें। और गोभी को हमें इतने बड़े टुकड़े में काटना है। मैंने दो अचार वाली मिर्च लिए, एक प्याज लिया है। इन सभी को हम बारीक बारीक काट लिए। हरा धनिया को भी काट लिए और दाल को बिना पानी के पीस लिया मिक्सी में। हरी मिर्च का भी पेस्ट बना लिया है। ये देखिए, चाहे तो आप इसे सिलबट्टे पे पीस लीजिए। अब हम सभी चीज़ों को मिक्स, गोभी में मिक्स करेंगे। प्याज, हरी मिर्च, हरा धनिया, उड़द दाल को भी इसी में मिक्स करेंगे। मैं दो चुटकी हींग ले रही हूँ। आप नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। दो पिंच हींग है। आधी चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच धनिया पाउडर, दो चुटकी के करीब हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार है। अब सभी चीज़ों को हमें मिक्स करना है। हाथ, हाथों की सहायता से दबा दबा के इसे हम मिक्स करेंगे, हल्का दबाते हुए। नमक कम लग रहा था इसलिए मैंने आधी चम्मच और डाला है, आप अपने हिसाब से दे करिएगा। अब हम इसे मिक्स करेंगे हाथों से थोड़ा थोड़ा दबाते हुए। नमक डला है तो ये थोड़ी देर में पानी छोड़ देगा, इसलिए अभी हम सभी चीज़ों को मिक्स करके एक मिनट के लिए इसे ढक के रख देंगे। एक मिनट बाद हम इसे इसमें बेसन मिलाएंगे। मैंने बड़े चमचे से दो चम्मच बेसन ले रही हूँ। बेसन को एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे जितनी ज़रूरत होगी।
अब हम इसमें चावल का आटा मिलाएँगे, एक चमचा भर के उसी चम्मच से जिससे बेसन लिया है। मैंने एक चमचा भर के चावल का आटा लिया है, बेसन थोड़ा एक चम्मच और लिया है, एक चम्मच भर के बेसन और डाला है। इसी तरह हमें थोड़ा थोड़ा करके बेसन डालना है। अब हम सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। मैंने पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है, हमें इसी तरह का डो चाहिए। ये देखिए इतना ही गाढ़ा। अब हम इसे रेडी है डो हमारा। मैंने गैस की फ्लेम स्लो करके कढ़ाई रख दी है, ऑयल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पकौड़े डालेंगे। ज़्यादा बड़ा साइज़ नहीं रखना है, छोटे छोटे साइज़ में हम पकौड़ी को बनाएंगे और गैस की फ्लेम स्लो ही रख के पकाएंगे ताकि हमारी गोभी अंदर तक पक जाए। इसे अभी अभी हमें नहीं चलाना है। अब हम इसे चला पलट के देखेंगे। थोड़ी थोड़ी देर में इसे पलटना है। अलटते पलटते हुए ही हम इसे पकाएंगे ताकि गोभी अंदर तक पक जाए और क्रिस्पी बने हमारी पकौड़ी। गैस की फ्लेम स्लो ही रखेंगे, थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा लेकिन पकौड़ी बहुत टेस्टी और क्रिस्पी बनेगी। ये देखिए इसी तरह हमें इसे सेकना है। स्लो मीडियम गैस करते हुए ही हमें इसे पकाना है। थोड़ी देर स्लो गैस रखेंगे, थोड़ी देर मीडियम, इससे पकौड़ी अंदर तक पक जाएगी और क्रिस्पी हो जाएगी। अब हमारी पकौड़ी रेडी हो गई है। अब हम इसे बाहर करेंगे, प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए हमें ऐसे ही सारी पकौड़ी को बना लेना है जिस तरह हमने इसे सेका है। अब हम इसे सर्व कर रहे हैं हरी चटनी के साथ। मैंने अपनी हरी चटनी की रेसिपी बहुत सी अपनी रेसिपी में बताई है और अलग से भी चटनी बनाना सिखाया है। ये बहुत क्रिस्पी और स्वादिष्ट बनती है। दोस्तों बनाइए ज़रूर और बनाइए, खाइए और पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।